हेलो दोस्तों all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बिहार शिक्षक बहाली प्रक्रिया से जुड़ी हुई काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी अभ्यर्थियों के लिए आ रही है। दोस्तों 20 मार्च 2020 को जो एनआईओएस के खिलाफ एलपीए दायर होनी थी पटना हाई कोर्ट में, उससे भी संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी अभ्यर्थियों के लिए आ रही है। तो दोस्तों, पूरे वीडियो को अंत तक देखिए ताकि पूरी अपडेट आपको पता चले। और अगर आप लोग अपने चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको दबाइए और हो सके तो अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि 18 माह के डीएलएड वाले को शिक्षक भर्ती में शामिल करने पर अधिवक्ता से मांगी राय, अधिवक्ता से मिले महाजन। तो दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं आर के महाजन जो है अधिवक्ता से मुलाकात की है और उन्होंने राय मांगी है। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि एनआईओएस से 18 माह का डीएलएड प्रशिक्षित को शिक्षक नियोजन में शामिल करने के मामले पर शिक्षा विभाग ने महाधिवक्ता से फिर राय मांगी है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आर के महाजन ने महाधिवक्ता ललित किशोर से मुलाकात की। इस मामले पर अपर मुख्य सचिव ने महाधिवक्ता को पत्र देकर राय जल्द उपलब्ध कराने का आग्रह किया है। 21 जनवरी को पटना हाईकोर्ट ने एनआईओएस से 18 माह का डीएलएड प्रशिक्षित को शिक्षक नियोजन में शामिल करने के लिए एक माह आवेदन के लिए समय देने के लिए कहा था। हाईकोर्ट के फैसले के बाद इकहत्तर हजार प्रारंभिक स्कूलों में नब्बे हजार सात सौ तिरसठ शिक्षक बहाली प्रक्रिया सरकार ने 11 फरवरी को रोक दी है। वहीं पे हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ बिहार सरकार शिक्षा विभाग जो है एलपीए में जाने की तैयारी कर रही है और ये 20 मार्च को ही होनी थी। शिक्षा विभाग ने विधि विभाग से परामर्श भी मांगा है। वैसे विभाग 20 मार्च तक एलपीए दायर करने वाला था, पर कोरोना के संक्रमण के कारण अब अगले माह ही एलपीए दायर हो सकती है। तो दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी अभ्यर्थियों के लिए आ रही है, यानी कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आर के महाजन जी ने जो विधि विभाग से परामर्श मांगी गई थी, ली गई थी, वो अभी तक अपडेट नहीं दिया गया है। और 20 मार्च को आप सभी N I S D L Ed वाले अभ्यर्थियों के खिलाफ जो पटना हाई कोर्ट ने 21 जनवरी को जो जजमेंट दी थी, उसके खिलाफ 20 मार्च को ही LPA दायर होनी थी, लेकिन इधर संक्रमण फैलने के कारण अब LPA जो है अगले महीने में दर्ज की जाएगी, यानी कि अप्रैल में दर्ज होगी। तो कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि काफ़ी डिले वर्क हो रही है और एक बहाना और सरकार को मिल गई है कि संक्रमण फैला हुआ है, किस तरह से बिहार शिक्षक बहाली प्रक्रिया संपन्न होगी, ये भी एक बहाना है और रियलिटी भी है। तो दोस्तों, आप सभी के लिए ये महत्वपूर्ण अपडेट आ रही है। तो दोस्तों, पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। और अगर आप लोग अपने चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में बेल आइकन उसको दबाइए, हो सके तो अपने दोस्तों में से शेयर भी कर दीजिए। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए